Hello guys, welcome to Rewirs. ये कम्युनिटी है उन लोगों के लिए जो खुद को और अपनी लाइफ को बेहतर बनाना चाहते हैं। हम ज्यादातर खुद को या हमारी उम्र से बड़े लोगों को ही मैच्योर समझते हैं, छोटों को ना समझ और बच्चा समझ के उन्हें हर बात पे समझाने लगते हैं, या फिर कभी कभार तो हम अपने बड़ों को ही मैच्योरली एडवाइस देने लगते हैं। तो ये चीज एक्चुअली है क्या? क्या हम सच में उतने मैच्योर हैं जितना हम खुद को समझते हैं, या क्या हम भी ज्यादातर लोगों की तरह ही खुद को समझते तो मैच्योर हैं लेकिन हमारे एक्शंस सारे इमैच्योर होते हैं? आइए सब कुछ डिटेल में जानते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि रियल मैच्योरिटी क्या होती है और कितने टाइप की होती है, इमैच्योर और मैच्योर लोगों की पर्सनैलिटी के कुछ साइंस और डिफरेंसेस। Then हम आपको 5 तरीके बताएंगे जिन्हें आप आज ही से फॉलो करके लाइफ एक मैच्योर वे में जी सकते हो। बेसिकली मैच्योरिटी का मतलब अपनी सोच, अपने इमोशंस और अपने एक्शंस पे बैलेंस और कंट्रोल होना होता है। और अगर हम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट और यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो के प्रोफेसर जॉर्डन पीटरसन के शब्दों में जानें तो उनका कहना है कि हम अपनी लाइफ में जितनी ज़्यादा अलग अलग तरीके की प्रॉब्लम्स और सिचुएशंस को एक्सपीरियंस करते हैं, यंग एज में जितनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेके खुद को और लाइफ को हैंडल करते हैं, उतने ही ज़्यादा हम मैच्योर होते हैं और एक पर्पसफुल लाइफ जीते हैं। तो दोस्तों, मैच्योरिटी के दो इंपॉर्टेंट एरियाज भी हैं। पहला है मेंटल मैच्योरिटी, जिसमें हमारी सोच और सिचुएशन को देखने का नजरिया शामिल होता है। दूसरी है इमोशनल मैच्योरिटी, जिसमें हम खुद के लिए और दूसरों के लिए इमोशनली कितने मैच्योर हैं मालूम होता है। तो इन्हीं दोनों एरियाज को मिला के हमने आगे आने वाले पॉइंट्स तैयार किए हैं। Immaturity signs versus maturity signs. सबसे पहले जानते हैं कि इमैच्योरिटी के साइंस क्या क्या हैं। इमैच्योर लोग खुद को सबसे ज्यादा मैच्योर समझते हैं। जो चीज या प्रोफेशन ट्रेंड में होता है उसे वो फॉलो करते हैं, बजाय खुद के टैलेंट को पहचान के और सिर्फ एक लाइफ गोल को फॉलो करने के। बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देना, ये सोचे बिना कि इससे किसी को बुरा लग सकता है या वो खुद बेवकूफ लग सकते हैं। दूसरों की फीलिंग्स और दूसरों के बारे में ना सोचना, बस खुद के और खुद की फीलिंग्स के बारे में सोचना। अपने इमोशंस पे कंट्रोल ना होना, हर बात पे ओवर रिएक्ट करना, सबसे ज्यादा कूल दिखने का शौक, अपने आप को बहुत ज्यादा सीरियसली लेना, लोगों की छोटी छोटी बातों से बुरा मान जाना और दिल से लगा लेना, सिर्फ अपनी ही बात करना बजाय दूसरे की बात सुनने के, लोगों को फेक प्रॉमिसेस करना और उन प्रॉमिसेस को पूरा ना करना, अपने लाइफ को और खुद को दूसरों से कंपेयर करना और जेलस फील करना, किस्मत और लाइफ को कोसना, दूसरों के सामने खुद को परफेक्ट दिखाना लेकिन अकेले में खुद को पसंद ना करना, अपनी मिस्टेक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेने की जगह दूसरों को ब्लेम करना। ऐसे ही और भी काफी सारे साइंस हैं। और वहीं मैच्योरिटी के साइंस है लाइफ को एक पर्पस के साथ जीना, मालूम होना कि उन्हें एग्जैक्टली लाइफ में क्या चाहिए और क्या करना है, कुछ भी बोलने से पहले थोड़ा सोचना, दूसरों की फीलिंग्स और दूसरों के एक्शंस को समझना, इमोशनल फूल ना होना बल्कि अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखना, चाहे कोई भी सिचुएशन हो उसे काम होके हैंडल करना, अपने आप को ज्यादा सीरियसली ना लेते हुए लोगों के मजाक में हंसना बिना रिस्पेक्ट गवाए, खुद बोलने से ज्यादा दूसरों की बात ध्यान से सुनना, कोई वादा जल्दी से ना करना और जो कर दिया तो फिर उससे निभाना, अपने माइंड, हेल्थ, रिलेशंस, प्रोफेशन और नॉलेज को बेहतर बनाते रहना, अपनी और अपनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेना बजाय किसी और को ब्लेम करने के। अब ये साइंस तो हमने जान लिए, लेकिन सिर्फ इन्हें जान लेने से हम मैच्योर तो नहीं बन जाएंगे। तो एक मैच्योर माइंड डेवलप करने के लिए कुछ तरीके अपनाने पड़ेंगे और वो तरीके हैं, number 1, don't think you are mature. जो ज्यादातर उम्र में बड़े लोग और यंग लोग गलती करते हैं वो है कि सभी अपने आप को मैच्योर समझते हैं कि मुझे सामने वाले से ज्यादा समझ है। खैर, यही कारण है रिलेशंस के बीच लड़ाई या आर्ग्यूमेंट्स का। लेकिन जब हम अपने आप को बाकी लोगों की तरह ही एक नॉर्मल इंसान समझते हैं तो हम हमारे आसपास के लोगों से रिलेट कर पाते हैं, बजाय ये सोचने के कोई मुझे नहीं समझ सकता क्योंकि मैं और मेरी सोच लोगों की सोच के परे हैं। हम खुद को मैच्योर समझने से हम मैच्योर नहीं होते, बल्कि हमारे एक्शन शो करते हैं कि हम कितने मैच्योर हैं। Number 2, be proactive not reactive. Her situation को हैंडल करने के हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं। या तो हम प्रोएक्टिवली आराम से सोच समझ के सिचुएशन हैंडल कर सकते हैं, जैसे MS Dhoni match के दौरान करते हैं, या रिएक्टिवली बिना सोचे समझे अपने आप से कंट्रोल खो के रिएक्ट कर सकते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाना या बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाना। लेकिन प्रोएक्टिव रहना ही आपको एक बेहतर जिंदगी की ओर लेके जाएगा, क्योंकि हम कभी भी रिएक्टिव वे में मैच्योर नहीं हो सकते। Number 3, understand emotions and control them. चाहे इमोशंस खुद के हो या दूसरों के, हमें सभी के इमोशंस समझने चाहिए और उन्हें सही तरह से हैंडल करना चाहिए। हम सभी अपने इमोशंस तो अच्छी तरह से समझते ही हैं, लेकिन अब से आप स्टार्ट करो कि जो बातें लोग आपसे नहीं कह पाते या जो इमोशंस वो आपको शो नहीं कर पाते वो आप खुद ही समझ सको। दूसरे के नजरिए से दूसरे की सिचुएशन भी देखो। कोई आपका करीबी है जिसने आपको गुस्से में कभी कुछ गलत बोल दिया, फिर वो जब आपसे आके माफी मांगे तो सामने वाले को माफ करना भी सीखो। अगर आपसे कुछ गलत हो गया है तो आप भी सॉरी कहने में शर्माना मत, यही मैच्योरिटी है। Number 4, stay away from drama. हम उन 5 लोगों की तरह ही बनते हैं जिनके साथ हम सबसे ज्यादा रहते हैं। तभी तो कहते हैं कि हमें अपने दोस्त और अपनी संगत सोच समझ के चुननी चाहिए। तो जितना हो सके उतना नेगेटिव लोगों से और ड्रामा से दूर रहो। जहां सब एक दूसरे से लड़ते हैं या नेगेटिव बातें करते हैं, उन लोगों से दूरी बना के रखो। Number 5, take responsibility, don't blame. बहुत आसान होता है भगवान को, लाइफ को, फ्रेंड्स को, सिचुएशन को या पेरेंट्स को ब्लेम करना कि मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, इनकी वजह से मैं जो चाहता हूं वो नहीं कर पा रहा। जब कुछ अच्छा कर दिया तो सारा क्रेडिट खुद का, लेकिन अगर हमसे नहीं हो पाया तो बाकियों पे ब्लेम डाल दिया। बेस्ट है कि हम अपनी और अपने आसपास के लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लें, बजाय उन पे डिपेंडेंट रहने के या उनसे बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस लगाने के। Don't be a follower, be a leader. तो ये थे कुछ स्टेप्स एक मैच्योर और समझदार इंसान बनने के, और इसी के साथ ये वीडियो भी यहीं खत्म होती है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपका और हमारा साथ यूं ही आगे भी बना रहे और हम आपके लिए ऐसी ही और वीडियोस लाते रहें, तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलिएगा। और हाँ दोस्त, अगर आप चाहते हो कि हम किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे या प्रॉब्लम पे वीडियो बनाएं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताओ, हम उस पे वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे क्योंकि हम यहाँ आपकी हेल्प करना चाहते हैं।